आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, उत्कृष्ट गैसों के पृथक्करण की देवार विधि का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। ठीक है, चलिए समझते हैं। तो ये जैसे नाम क्या है इसका, देवार विधि। ठीक है, तो डेवार जो थे वो एक साइंटिस्ट का नाम है, इन्होंने अपनी विधि दी थी, इसलिए कहा जाता है देवार विधि। ठीक, जो अक्रिय गैस होते हैं, अक्रिय गैस यानी कि इनर्ट गैसेज जो होती हैं, नोबेल गैसेज जो होती हैं, ठीक है, कौन कौन सी, helium, neon, argon, krypton, xenon, ठीक है, ये सब अक्रिय गैसेस कहलाती हैं। ठीक है, मैं लिख देता हूँ, हीलियम हो गया हमारा, ठीक है, नियॉन हो गया, आर्गन हो गया, क्रिप्टन हो गया, जिनॉन हो गया, रेडॉन, ये सब मतलब अक्रिय गैसें जितनी भी होती हैं, ये क्या होती हैं, ये इकट्ठे रहती हैं। ठीक है, ये सारी क्या रहती हैं, इकट्ठे अगर हैं, मान लो आर्गन, नियॉन और हीलियम का मिक्सचर है, ठीक है, तो उसमें से अगर हमें हीलियम की जरूरत है तो हम हीलियम को कैसे निकालेंगे, वो हम देवार विधि से निकालेंगे। ठीक है, देवार विधि में क्या होता है, कोकोनट चारकोल लिया जाता है। ठीक है, कोकोनट चारकोल लिया जाता है, क्या कह सकते हैं, नारियल, नारियल चारकोल। ठीक है, अब ये चारकोल क्या होता है, नारियल का जो छिक, नारियल का जो छिकला होता है उसका अधजला, ठीक है, वो चारकोल होता है। दूसरा, उस पे क्या होता है, गैस कुछ क्या होती है, एब्जॉर्ब होती है। ठीक है, वहां पर एब्जॉर्प्शन थ्योरी लगती है। ठीक है, अधिशोषित होने लगती है। ठीक है, ठीक, कुछ गैसें क्या होती हैं, अधिशोषित होती हैं। ठीक है, ठीक है, क्या होता है, मैं यहाँ पर एक चित्र दिखा रहा हूँ, फिर आपको समझ। इस तरह से कंटेनर होता है। ठीक है, यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर कई सारी गैसें भरी हुई है। ठीक है, यहाँ पर कई सारी गैसें भरी हुई, इसको कंटेनर को देवार फ्लास्क बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, देवार फ्लास्क। ठीक है, अब इसमें कई सारी गैसेस हैं, हीलियम, नियॉन, ये सारी गैसेस हैं। ठीक है, फिर हमने क्या किया, इसमें कोकोनट चारकोल डाल दिया, ये कोकोनट का चारकोल है। ठीक, तो क्या होता है, कोकोनट चारकोल एक तापमान पर क्या करता है, अवशोषित कर लेता है। जैसे सारी गैसेस जो हैं, जैसे अलग-अलग गैसेस को इसमें से अलग-अलग तापमान पर अधिशोषित करता है, अवशोषित नहीं अधिशोषित करता है। ठीक है, तो 173 केल्विन पे जैसे कि क्रिप्टन है, जिनॉन है, आर्गन है, इनको अधिशोषित कर लेता है। अगर इसमें गैस आपकी क्रिप्टन होगी, ठीक है, जिनॉन होगी, तो इनको पहले अधिशोषित कर लेगा और उस और फिर क्या हो जाएगा, इस तरह से जिनॉन आर्गन, जिनॉन को हम अलग कर लेंगे। ठीक, और सबसे पहले अधिशोषित क्या होगा, कौन सी होगी, सबसे पहले अधिशोषित जिनॉन होगी। ठीक, अभी बताएंगे क्यों ऐसा होता है। सबसे पहले अधिशोषित होती है जिनॉन, ठीक, उसके बाद क्रिप्टन, उससे उससे देर, उससे भी देर में आर्गन, उससे भी देर में नियॉन, और सबसे देर में हीलियम। ठीक, आप देख रहे हो जैसे जैसे यहाँ पर ऊपर से नीचे मतलब जाते हो, जैसे जैसे इनका परमाणु भार बढ़ रहा है, ठीक है, वैसे वैसे क्या होता है, वैसे वैसे इनके मतलब कोकोनट चारकोल पर अधिशोषित होने की क्षमता क्या होती है, बढ़ने लगती है। ठीक, जैसे कि कहा मैंने जीनॉन एक सौ तिहत्तर केल्विन पे सबसे पहले अधिशोषित होगा, उसके बाद क्रिप्टन, उसके बाद आर्गन। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, जैसे जैसे हम इधर से इधर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, कोकोनट चारकोल, नारियल चारकोल पर अधिशोषित अधिशोषित होने की क्षमता बढ़ रही है। ठीक है, समझ गए। तो इस तरह से उत्कृष्ट गैसों को, अक्रिय गैसों को अलग किया जाता है डेवार विधि द्वारा। ठीक, अलग अलग तापमान पर, अलग अलग टेम्परेचर पर ये गैसेस जो होती हैं वो क्या होती हैं, कोकोनट चारकोल द्वारा अधिशोषित हो जाती हैं और हम उन गैसेस को अलग कर लेते हैं। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।